Hello everyone, welcome to StudyIQ, this is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना 11 बजे हम लोग मिलते हैं और MPPSC के बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। तो आज भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं जो किसके बारे में है, तो महाकवि कालिदास के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो इनके ऊपर जो है कालिदास एक बहुत बड़े जो है, जिनको शेक्सपियर से भी कंपेयर किया जाता है, तो हमारे मध्य प्रदेश के इतिहास से बहुत बड़े एक जो है साहित्यकार, बहुत बड़े नाटककार, बहुत सारी चीज़ें लिखी इन्होंने, खंड काव्य लिखे, महाकाव्य लिखे, जो प्रोज पोइट्री होती है, एपिक्स होती हैं, इसके अलावा ड्रामा जो होते हैं, नाटक होते हैं, इनके रचयिता जो थे महाकवि कालिदास। अब उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो ये आपके Prelims के सिलेबस में से भी यहाँ से हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। साथ साथ आपसे जो है Mains में भी इन पे आंसर राइटिंग आ सकती है कि भाई कालिदास के ऊपर आप जो है 5 मार्कर लिखिए। तो उस तरीके से हम समझेंगे कि भाई इनके ऊपर अगर हमें इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम किस तरीके से उसको अप्रोच कर सकते हैं, क्या क्या इनके बारे में फैक्ट हमें पता होने चाहिए। तो सारी चीज़ें जो है कालिदास से जुड़ी हुई हम लोग आज की क्लास में समझने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करेंगे आज का सेशन। गुड मॉर्निंग एवरीवन, जितने लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, वेरी गुड मॉर्निंग सभी को। और आज के सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो मैंने आपको बताया हम कालिदास के बारे में देखेंगे। तो कालिदास की यात्रा, कालिदास की जर्नी, ये कैसे मूर्ख से विद्वान हुए कालिदास, ये जो है इसके बारे में समझने की कोशिश करेंगे। तो सारी चीजें जो है इनके बारे में डिटेल में देखेंगे। गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। और <clears throat> पुराने लेक्चर्स भी देखते चलिए, MPPSC नज़दीक आता जा रहा है तो धीरे धीरे आप रिविजन्स भी करते चलिए। प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल के पेज पर, वहां जाएंगे आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। उनकी पीडीएफ्स जो हैं वो आपको ग्रुप पर अपडेट हो जाती है, तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए जितने भी एस्पिरेंट्स हैं जो एमपी स्पेसिफिक हैं, तो आपको टेलीग्राम ग्रुप से भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस मिलती रहेगी। कई तरह के एमसीक्यूज भी वहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर जो है पुट करते हैं, तो उनको भी ज़रूर अटेम्प्ट करा करिए। और साथ साथ जो भी लेक्चर्स हैं उनकी पीडीएफ्स भी वहाँ पे अपलोड हो जाएगी। तो इस लेक्चर की भी, जैसे कल हमने भोपाल गैस ट्रेजेडी पढ़ा था, तो उस तरीके के जो है ऐसे भी टॉपिक्स हम लोग कवर कर रहे हैं जिससे आपके सारे स्पीयर्स कवर हों। बिल्कुल गुड मॉर्निंग नरेंद्र, सुप्रिया, शिवेश, सभी को गुड मॉर्निंग। तो शुरू करते हैं आज का सेशन किसके बारे में, तो महाकवि कालिदास के बारे में। तो कालिदास जी के बारे में यहाँ से बात करना शुरू करते हैं। तो भाई कालिदास जी के जन्म के बारे में अगर हम बात करें, तो इनके बर्थ के बारे में बात करें तो इसके ऊपर बताया जाता है कि थोड़ा सा विवाद है, इसके ऊपर विवाद है क्योंकि इनके बारे में एक सटीक जानकारी नहीं मिलती है। ये जो है एक तरीके से प्राचीन इतिहास के अंतर्गत आ जाते हैं, मतलब जो एंशिएंट हिस्ट्री है आपके, उसके अंतर्गत जो है कालिदास का नाम आता है। तो इनके जन्म के बारे में जो कथाएं हैं कुछ मालविका अग्निमित्रम में देखा जाता है, तो उसके आधार पर इनकी दो जगहें बताई जाती हैं। लेकिन एमपी के एस्पिरेंट्स के लिए तो उज्जैन ही आप लिखेंगे, तो एमपी के हिसाब से तो उज्जैन बताया जाता है।
और एमपी की जितनी बुक्स हैं वो उज्जैन ही क्लेम करती है कि कालिदास कहाँ से बिलोंग करते थे, तो उज्जैन से बिलोंग करते थे ये। लेकिन कई जगहों पे एक थ्योरी चलती है कि ये रुद्रप्रयाग से भी हैं। जो वर्तमान में रुद्रप्रयाग है वो कहाँ आता है, तो रुद्रप्रयाग जो है आपका उत्तराखंड में आता है। रुद्रप्रयाग उत्तराखंड के अंतर्गत आता है। इसके अलावा इनका जन्म किस सदी में हुआ था उसके बारे में भी जो है थोड़े से विवाद है। कई जगहों पे लिखा है कि ये पहली शताब्दी, पहली शताब्दी ईस्वी मतलब फर्स्ट सेंचुरी बीसी है, और कई बुक्स फोर्थ सेंचुरी को बोलती हैं, चौथी शताब्दी ईस्वी। आ, इसको एडी कर लेंगे, बीसी मतलब एडी है यहाँ पे, ईस्वी का मतलब एडी, तो ईस्वी जो है फोर्थ सेंचुरी एडी के अंदर बताया जाता है। और ज़्यादा ऑथेंटिक हम किसको मानते हैं, इसी को मानते हैं, और इसमें भी ज़्यादा ऑथेंटिक हम किसको मानते हैं, तो उज्जैन को मानते हैं। चौथी शताब्दी में बताया जाता है कि जब चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ करते थे तो उनके नौ रत्नों में से एक हुआ करते थे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। बहुत अच्छे से देखते रहिए, समझिए। तो भाई उज्जैन इनका बर्थ प्लेस बताया जाता है, लेकिन इस पर भी सटीक जानकारी, एकदम एग्जैक्ट जानकारी नहीं मिलती है। और जन्म की भी बात जो की जाए कि किस शताब्दी में हुई, तो कई जो लेखककार हैं, इतिहासकार हैं, वो कहते हैं पहली शताब्दी में हुआ, कई लोग कहते हैं चौथी शताब्दी में हुआ। तो इस पर भी जो है ज़्यादा जो मत चलता है, जो हमारे मध्य प्रदेश से भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि चंद्रगुप्त द्वितीय के नौ रत्नों में से एक कालिदास कहे गए, तो वही इनको जो है चौथी शताब्दी ईसा पूर्वी से ज्यादा मान्यता मिलती है। तो ये जो है इनसे जुड़ा हुआ फैक्ट याद रख लेंगे। चौथी शताब्दी में जब चंद्रगुप्त द्वितीय हुए थे गुप्त वंश के, उस समय इनका काल बताया जाता है। और दूसरी बात बताई जाती है कहां पे बर्थ हुआ है, तो उज्जैन में हुआ है। लेकिन एक मत क्या चलता है, रुद्रप्रयाग का भी चलता है, तो उसको भी अच्छे से देख लीजिएगा। अब देखिए इनके बारे में हमने यहां तो बात कर ली कि भाई कालिदास कहां से हैं, तो उज्जैन से हैं। मेनली मध्य प्रदेश में हम लोग जब पढ़ते हैं तो उज्जैन की ही बात करते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो इनकी काफी रचनाएं हैं। इनको किससे कंपेयर किया जाता है, तो इनको शेक्सपियर ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये भारत के शेक्सपियर हैं। लेकिन अगर हम इनके प्रारंभिक जीवन की बात करें, इनकी अर्लियर लाइफ की बात करें, इनके प्रारंभिक जीवन की बात करें, तो ये महाखल थे। तो महाखल से महापंडित कैसे हुए उसकी कहानी पहले समझते हैं, उसके आगे जो है आगे बात करेंगे। तो इनको क्या बोला जाता है, शेक्सपियर ऑफ इंडिया। कहाँ की भूमि से जुड़े हुए हैं, उज्जैन की भूमि से जुड़े हुए हैं। इनकी 40 से ज्यादा रचनाएं बताई जाती हैं, लेकिन उनमें से 7 काफी प्रसिद्ध हैं, उन पर भी मैं आऊंगा।
सर कालिदास जी के लिए अलग से लेक्चर है। देखो आ, मैंने शुरू में भी बताया कि कालिदास एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ से जुड़ा हुआ आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ेंगे, प्राचीन इतिहास पढ़ेंगे इंडिया का, वहाँ से भी इनके ऊपर क्वेश्चंस बार बार पूछा जाता है। और एमपी से भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, क्योंकि मध्य प्रदेश से भी जुड़े हुए कई राजाओं का संबंध कालिदास से मिलता है। इसलिए हम लोगों को कालिदास दोनों तरीके से जरूरी है, क्योंकि आपके सिलेबस में जो है साहित्यकार भी दिए गए हैं, आपको लॉरेट्स के बारे में भी पढ़ना है, साथ साथ इतिहास के बारे में पढ़ना है, तो दोनों जगह कनेक्शन कालिदास का हो जाता है। और एमपी में जैसे मैंने बताया उज्जैन से ज्यादा चीजें मिलती हैं, मालविका अग्निमित्रम में ये कहानी आती है तो उज्जैन का नाम बार बार आता है, इसलिए हमारे लिए उज्जैन भी जरूरी हो जाता है, इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, इसलिए इनके ऊपर हम बात कर रहे हैं। तो यहां से देखना चालू करते हैं। तो कालिदास के बारे में मैंने बताया इनको क्या कहा जाएगा, शेक्सपियर ऑफ इंडिया कहा जाएगा। साथ साथ जो है इनका प्रारंभिक जीवन में ये महाखल थे। खल का मतलब मूर्ख होता है, कि ये मूर्ख से पंडित कैसे बने उस चीज की कहानी हम लोग पहले समझते हैं। तो देखिए इनके बारे में कहा जाता है कि भाई ये उज्जैन जिसको महाकाल की नगरी कहा जाता है वहां से हुआ करते थे, और उज्जैन के महाखल थे ये। महाखल जो मैंने बताया, खल का मतलब मूर्ख हुआ करते थे। तो उस समय उज्जैन में क्या था कि उज्जैन के अंदर एक राजकुमारी थी जिनका नाम था विद्योत्मा, और विद्योत्मा जो है काफी ज्यादा विदुषी थी, काफी ज्यादा इंटेलेक्चुअल थी। तो विदुषी का ये कहना, मतलब जो विद्योत्मा थी, जो विदुषी थी काफी, उनका ये कहना था, इंटेलेक्चुअल थी, कि मैं उसी से विवाह करूंगी जो मेरे साथ जो है शास्त्रार्थ करेगा। शास्त्रार्थ का मतलब क्या होता है? तो शास्त्रार्थ का मतलब ये होता है कि अपना ज्ञान जो है और किसी दूसरे, मतलब दो ज्ञानी व्यक्ति साथ में बैठे, दो इंटेलेक्चुअल व्यक्ति बैठे और अब एक दूसरे की जो क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस आंसर्स हैं, उनको एक तरीके से दोनों को सेटिस्फाई करें, पूर्व मतलब दोनों की जो भी तृष्णा है उनको दूर कर दें, और अपन जो प्रश्न है उन प्रश्नों के तहत एक तरीके की वहां प्रतिस्पर्धा होती है जिसको शास्त्रार्थ कहा जाता है। मतलब दो इंटेलेक्चुअल लोग मिलकर एक कंपटीशन कर रहे हैं अपने नॉलेज का, तो जो ज्यादा सुपीरियर हो गया वो जो है जीत जाएगा। तो शास्त्रार्थ में ये कहा विद्योत्मा ने कि जो मुझे हरा देगा, जो मुझे शास्त्रार्थ में हरा देगा उसके साथ मैं विवाह कर लूंगी। तो कई ऐसे विद्वान आए, और इसमें यह भी था कि विद्योत्मा ने यह कहा, कह के रखा हुआ था कि भाई अगर कोई व्यक्ति जो है शास्त्रार्थ में हार गया तो उसका मुंह काला पुतवाकर पूरे शहर में घुमाया जाएगा। तो कई विद्वानों को लगता कि भाई हम शास्त्रार्थ में हार गए तो फिर तो हमारा मुंह काला हो जाएगा, तो वो आते ही नहीं। तो ये बहुत ज्यादा जो राजकुमारी हुआ करती थी, तो बहुत हलचल मची हुई थी उज्जैन शहर के अंदर कि भाई विद्योत्मा का तो विवाह जो है किसी ज्ञानी से होना है। तो कई लोग जो होते हैं इसमें जो उस वहां के हुआ करते थे, उन्होंने जो है कालिदास को देखा। तो कालिदास एक पेड़ के ऊपर बैठे हुए थे और जिस पेड़ पे डाल पर बैठे हुए थे उसी को काट रहे थे। और देखिए विद्योत्मा के साथ एक और चीज थी कि विद्योत्मा जो थी वो सांकेतिक जो है शास्त्रार्थ करती थी। सांकेतिक शास्त्रार्थ का मतलब है कि आपका जो है रिप्रेजेंटेशन मतलब बोलकर बात नहीं करती थी, इशारों में बात करती थी। सांकेतिक जो मुद्रा है उसमें जो है उनका मेनली जो चीज हुआ करती थी। तो इन्होंने जब देखा इन सारे लोगों ने, तो इन्होंने सोचा कि भाई कालिदास के साथ थोड़ा सा मजाक किया जाए। तो कालिदास को जो लोग होते हैं वो पकड़ कर ले जाते हैं किसके पास, विद्योत्मा के पास, और विद्योत्मा से कहते हैं कि भाई ये जो व्यक्ति है ये बहुत महाज्ञानी है, ये आपके साथ शास्त्रार्थ करेगा। तो शास्त्रार्थ करने के लिए विद्योत्मा तैयार होती हैं, कालिदास को भी बिठाया जाता है। कालिदास बैठते हैं विद्योत्मा के सामने, तो जो है सांकेतिक तरीके से ही बात होना चालू होती है। तो सांकेतिक जो मैं समझ रहे होंगे आप, सांकेतिक का मतलब है कि मुद्राओं के फॉर्म में, कि इशारे जो है कि हैंड एक्सप्रेशंस के थ्रू जो है बातचीत होगी और शास्त्रार्थ होगा, एक कंपटीशन होगा इंटेलेक्चुअल लेवल पे। तो क्या करती हैं, सबसे पहले विद्योत्मा कालिदास की तरफ एक उंगली दिखाती हैं। तो एक उंगली का जो है उनका कहने का मतलब होता है कि भाई ब्रह्म जो है वो एक है। तो जो कालिदास होते हैं एक की जगह दो दिखा देते हैं। तो उनका जो कहना होता है कि भाई ब्रह्म के साथ साथ जो है संसार भी है और ये दोनों मिलकर एक हैं। तो ये जब दो दिखाते हैं कालिदास तो विद्योत्मा को लगता है ये तो परम ज्ञानी है, ये तो जो आंसर दे रहा है वो एकदम सही दे रहा है। तो वो फिर दूसरा प्रश्न करती हैं। तो दूसरे प्रश्न में वो पांच उंगलियां दिखाती हैं, जिसमें पृथ्वी, अग्नि, जलवायु, आकाश, ये पंच महातत्वों के बारे में बताती हैं। तो जब उनको कालिदास को लग रहा होता है ये पांच मुझे थप्पड़ दिखा रही हैं, तो वो उनको मुक्का दिखा देते हैं, फिस्ट बनाकर दिखा देते हैं। तो जब वो फिस्ट देखती हैं तो उनको लगता है कि भाई ये जो कह रहे हैं कि पृथ्वी, अग्नि, जलवायु, आकाश, ये सारे तत्व तो एक ही हैं, एक यही तो पूरा शरीर को बनाते हैं। तो वो उससे और ज्यादा प्रसन्न हो जाती हैं और कालिदास का विवाह हो जाता है विद्योत्मा के साथ। तो कालिदास का विवाह होता है विद्योत्मा के साथ। अब जब विद्योत्मा के साथ विवाह होता है तो बाद में पता चलता है कि कालिदास तो महाखल है, महामूर्ख है, तो इनको तो कुछ आता ही नहीं है। तो कालिदास को बोला जाता है विद्योत्मा छोड़ देती है। और कालिदास जो है जब इनका ब्रेकअप हो जाता है, इनको छोड़कर चली जाती हैं, तो बताया जाता है कि क्या होता है, कालिदास को एकदम वैराग्य छा जाता है। ये माँ काली के पास जाती हैं और माँ काली के पास जाने के बाद जो है उनकी अनन्य जो है सेवा करने लगते हैं। तो उनको आशीर्वाद स्वरूप जो है माँ काली जो है एक महाखल से महापंडित बना देती हैं। ये कालिदास महाखल से क्या बन जाते हैं, महापंडित बन जाते हैं। तो इस तरीके की कहानी है किसकी, कालिदास की। तो काली के भक्त होने के कारण ही नाम क्या पड़ गया, कालिदास, कि काली के दास हैं ये। तो ये जो है कहा, कहानी बताई जाती है किससे जुड़ी हुई, विद्योत्मा से जुड़ी हुई। तो जब उन्होंने उनको छोड़ दिया तो उसके बाद जो है ये महापंडित हो गए, महाखल से महापंडित होने की ये कहानी बताई जाती है।
तो ये जो है चीज याद रखेंगे कि बन गए क्या, कालिदास महापंडित। उसके बाद बताया जाता है इतनी जो है संस्कृत के अंदर पूरी की पूरी रचनाएं इनकी किसके अंदर है, संस्कृत के प्रकांड विद्वान बन गए। और इनकी रचनाओं के ऊपर कई कवियों ने, आने वाले जो कवि हैं उन्होंने भी कालिदास को, मतलब देखिए एक ही फ्रेटर्निटी में होने वाले लोग, एक ही जगह में होने वाले लोग किसी दूसरे की तारीफ नहीं करते हैं। तो ये जो है मिलता है कि जो आने वाले आगे कवि हुए, जैसे बाण भट्ट हुए, फिर पुलकेशिन द्वितीय के दरबार में कई मंत्री हुआ करते थे, श्रीलंका के अंतर्गत जो है जयसिंह वर्मन के दरबार में भी कई मंत्री हुआ करते थे, कई कवि हुए जिन्होंने कालिदास की जो है जो रचनाएं हैं उनमें बताया कि भाई वो वाकई जो है कालिदास एक बहुत बड़ी विभूति हुआ करते थे। तो महाखल से महापंडित बन गए कालिदास। और उसके बाद जो इनकी रचनाएं हुई, 40 से ज्यादा अधिक रचनाएं इनकी बात कही जाती हैं। 40 से ज्यादा अधिक रचनाओं में जो है थोड़ा सा विवाद कहा जाता है कि ये सारी कालिदास की नहीं है, लेकिन उन 40 में से 7 ऐसी रचनाएं हैं जो कालिदास से जुड़ी हुई हैं। और कालिदास ने 3 तरह की रचनाएं इसमें करी हैं। कालिदास की रचनाओं में मैं आपको बताऊं तो 3 रचनाएं बहुत महत्वपूर्ण हैं, जिनको कहा जाता है महाकाव्य, इसके जिनको एपिक्स कहा जाता है इंग्लिश में। ये हम रचनाओं की बात कर रहे हैं कि इनकी रचना तो कितनी है, 40 है, लेकिन इनमें 7 जो हैं वो बहुत अधिक प्रमाणिक तौर पर, बहुत ऑथेंटिक तौर पे कहा जाता है कि सिर्फ कालिदास की है, बाकियों में थोड़ा सा विवाद आता है। तो एक जो है महाकाव्य की बात कर दी जाती है। दूसरी की अगर हम बात करें तो उनको बोलते हैं प्रोस पोएट्री। प्रोस पोएट्री का मतलब क्या होता है, तो इसी को हिंदी में कहा जाता है खंड काव्य। और तीसरा होता है ड्रामा, जिसको कहा जाता है नाटक। तो ये 3 तरीके की जो है कालिदास की प्रमुख रचनाओं के अंतर्गत आते हैं। तो ये जो 3 रचनाएं हैं, इन 3 रचनाओं को देखेंगे कि महाकाव्य कौन से, खंड काव्य कौन से और आपके ड्रामा नाटक कौन से। यहां से बहुत सारे प्रश्न आते ही आते हैं। तो देखते हैं कि भाई क्या-क्या इनसे चीजें जुड़ी हुई हैं और समझ लेते हैं। तो इसमें जो है सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम लोग किसकी बात करेंगे, हम नाटकों की बात करेंगे। तो नाटक की बात करते हैं। तो ये जो है सबसे पहला जो नाटक है इनका, जो ड्रामा है कालिदास का, काफी प्रसिद्ध है, जिसको क्या कहा जाता है, मालविका अग्निमित्रम। अब देखिए मालविका अग्निमित्रम की बात करें तो मालविका अग्निमित्रम क्या है, तो आप जो है प्राचीन इतिहास में एक वंश पढ़ेंगे जो आपका एंशिएंट हिस्ट्री है। एंशिएंट हिस्ट्री में कुछ डायनेस्टीज पढ़ते हैं। तो डायनेस्टीज जो हैं इतिहास के जो वंश हैं उनमें बताया जाता है एक वंश हुआ जिसका नाम था शुंग वंश, शुंग डायनेस्टी। अब ये शुंग डायनेस्टी कौन सी थी, तो आप इतिहास पढ़ेंगे तो एक और डायनेस्टी मिलेगी, मौर्य डायनेस्टी, मौर्यन वंश।
तो जो मौर्य थे, मौर्यों को ही मार दिया था किसने? शुंगों ने। मौर्य में ही चंद्रगुप्त मौर्य हुआ करते थे, जिनकी कोर्ट में चाणक्य हुआ करते थे। चाणक्य के बाद बिंदुसार हुआ, बिंदुसार के बाद अशोक हुआ, अशोक के बाद कुणाल, कुणाल के बाद संप्रति, दशरथ, और इन्हीं वंश में आगे चलकर बृहद्रथ हुए थे। और बृहद्रथ जो थे, बृहद्रथ के मंत्री जो सेनापति हुआ करते थे वो पुष्यमित्र शुंग हुआ करते थे। और पुष्यमित्र शुंग ने किसकी हत्या कर दी थी? बृहद्रथ की। Brihadratha was killed by his own minister named as Pushyamitra Shunga, who established the first Brahmin dynasty of India. Bharat का पहला ब्राह्मण वंश स्थापना करने वाला व्यक्ति कौन है? तो पुष्यमित्र शुंग है। तो पुष्यमित्र शुंग ने कौन से वंश की स्थापना करी? शुंग वंश की स्थापना करी। और शुंग वंश भारत का पहला ब्राह्मण वंश कहा जाता है, जिसकी एक राजधानी पाटलिपुत्र थी, दूसरी जो है राजधानी क्या थी? तो विदिशा हुआ करती थी। ये बात ध्यान से रखिए, तो विदिशा में हुआ करते थे। इसके अलावा पूछा जाता है कि शुंगों की प्रारंभिक स्थान, इनके पूर्वज कहाँ के थे? तो ये शुंग जो है उज्जैन के रहने वाले हुआ करते थे। तो शुंग जो है उज्जैन के रहने वाले बताए जाते हैं। अब देखिए इसमें क्या है कि जो शुंग में शासक है, तो सबसे पहला शासक तो क्या था? उसका नाम था पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग था। और इस पुष्यमित्र शुंग का जो बेटा है इसका नाम क्या है? तो अग्निमित्र है। इसी के बेटे का नाम क्या है? अग्निमित्र। तो जब पुष्यमित्र शुंग पाटलिपुत्र पर बैठा हुआ था, पुष्यमित्र शुंग पाटलिपुत्र पे था, तो उसने विदिशा का जो गवर्नर था, वाइसरॉय था, सूबेदार था, वो किसको बनाया था? अपने बेटे अग्निमित्र को बनाया हुआ था। तो इस अग्निमित्र के दरबार से ही बताया जाता है कालिदास ने अपना कैरियर शुरू किया था। और जो अग्निमित्र है, अग्निमित्र किसके बेटे हैं? पुष्यमित्र शुंग के बेटे हैं। तो यहां पर थोड़ी सी एक कहानी समझ लेते हैं कि भाई ये वाला जो भाग है ये है आपका उज्जैन, यहां पर है विदिशा, और इस तरफ पड़ता है विदर्भ। विदर्भ वाला जो क्षेत्र है ये वर्तमान में महाराष्ट्र में पड़ता है। विदर्भ की अगर हम बात करें तो ये कहाँ आ जाता है? महाराष्ट्र में आ जाता है। ये वाला जो रीजन है ये महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र का कौन सी जगह? तो महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो जो नागपुर है, अकोला है, वर्धा है, यवतमाल है, ये सारी जगह को विदर्भ कहा जाता है। तो बताया जाता है कि जब मौर्य वंश शासन कर रहे होते हैं तो इनके एक मित्र होते हैं यज्ञसेन, मतलब यज्ञसेन वंश के एक राजा होते हैं जो विदर्भ क्षेत्र के राजा होते हैं, उनकी मौर्यों से बहुत अच्छी बन रही होती है। तो मौर्य जब धीरे धीरे कमजोर होते हैं तो ये खुद को आजाद कर लेते हैं, लेकिन मौर्यों को हराकर कौन सा वंश आ जाता है? शुंग वंश आ जाता है। तो शुंग वंश की दुश्मनी रहती है किसके साथ? यज्ञसेन के साथ। तो जब पुष्यमित्र शुंग पाटलिपुत्र की गद्दी पर बैठे होते हैं तो पुष्यमित्र शुंग अपने बेटे अग्निमित्र को किससे लड़ने भेजते हैं? यज्ञसेन से। और यज्ञसेन कहां पर होता है? तो यज्ञसेन होता है विदर्भ में। तो जाता है कौन? अग्निमित्र जो है इनके कहने पर, पुष्यमित्र शुंग के कहने पर अटैक कर देते हैं कहां पर? विदर्भ क्षेत्र में, जो वर्तमान नागपुर का क्षेत्र है वहां पर कौन अटैक कर देता है? तो अग्निमित्र अटैक कर देते हैं कहां पर? यज्ञसेन के ऊपर, जो कि कौन सा जगह है? विदर्भ जगह है। इस विदर्भ का जो यज्ञसेन रहता है, इसी यज्ञसेन के यहां जो विदर्भ क्षेत्र की जो राजकुमारी रहती है उसका नाम होता है मालविका। तो जब अग्निमित्र इनके यहां जाते हैं और इनको हराते हैं और वहां से मालविका को लेकर आ जाते हैं, इस पूरी कहानी के ऊपर जो है, मतलब ये जो मालविका अग्निमित्रम है वो किसके ऊपर लिखा गया है? अग्निमित्र और यज्ञसेन के यहाँ ही जो राजकुमारी थी जिनका नाम मालविका था, इनकी जो प्रेम कहानी है, इनकी जो लव स्टोरी है, जो प्रणय कथा है, उसी को क्या कहा, कह दिया जाता है? मालविका अग्निमित्रम। तो ये कालिदास का एक नाटक है जिसके नायक, जिसके हीरो कौन है? तो अग्निमित्र है। अग्निमित्र कौन है? तो आपके पुष्यमित्र शुंग के बेटे हैं। और ये पुष्यमित्र शुंग कौन? तो भारत का पहला ब्राह्मण वंश, first Brahmin dynasty of India, इस शुंग डायनेस्टी। और इन्होंने किसको अटैक करने को बोला? यज्ञसेन को अटैक करने को कहा, जो विदर्भ क्षेत्र में शासन करते थे। वहां से वो मालविका को भी लेकर आ गए। और मालविका और अग्निमित्र की प्रणय कथा जो कहलाती है वो कौन सी कहलाती है? तो मालविका अग्निमित्रम कहलाती है। तो ये कालिदास का नाटक है। कालिदास के ड्रामा में दो ड्रामा पढ़ेंगे, हम तीन ड्रामास पढ़ेंगे, तो इन तीन ड्रामास में ये पहला ड्रामा है, पहला जो है नाटक है जिसका नाम है मालविका अग्निमित्रम। ठीक है, तो ये चीजें आपको समझने आ रही है यहां तक कि ये क्या है। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। यहां तक क्लियर हो रही है आपको कि भाई मालविका अग्निमित्रम जो है ये प्राचीन इतिहास से जुड़ा हुआ है। प्राचीन इतिहास में शुंग वंश, शुंग वंश में पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग में अग्निमित्र ही इनके बेटे हैं जो विदिशा में बैठे हुए थे। तब पुष्यमित्र शुंग के कहने पर इन्होंने विदर्भ पर आक्रमण किया था, विदर्भ जीत लिया था। बाद में विदर्भ इंडिपेंडेंट हो गया था। इसमें आगे जब पढ़ते हैं आप तो अग्निमित्र ने किसके ऊपर अटैक किया था? यज्ञसेन के ऊपर अटैक किया था। और वहां से किसको लेकर आ गए थे? तो मालविका को लेकर आ गए। और जो नाटक लिखा है कालिदास ने उसको कहा जाता है मालविका अग्निमित्रम। तो ये बात समझने आ गई होगी ये किसके बीच की कहानी है, किसकी प्रणय कथा है। तो ये जो है एक लव स्टोरी है, प्रणय कथा है आपका अग्निमित्र और मालविका की। तो मालविका विदर्भ क्षेत्र से जुड़ी हुई थी, ये चीज याद रख लेंगे। बढ़ते हैं दूसरे नाटक की तरफ। दूसरा नाटक जो है अगर हम बात करें तो दूसरे नाटक में बात आती है जिसको कहा जाता है अभिज्ञान शाकुंतलम। अभिज्ञान शाकुंतलम। अब देखिए अभिज्ञान शाकुंतलम के बारे में अगर हम बात करें तो अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास के जो नाटकों में सबसे विशिष्ट कहा जाता है, सबसे प्रोमिनेंट जो है ये कहा जाता है। क्या ये सत्य घटना पर आधारित है? बिल्कुल ये सत्य घटना पर ही आधारित है, क्योंकि हमें इन राजाओं के बारे में शिलालेखों से भी पता चल रहा है, किताबों से भी पता चल रहा है। तो ये मनगढ़ंत कहानी नहीं थी, मालविका अग्निमित्रम एक रियल स्टोरी थी, क्योंकि अग्निमित्र का कई जगहों से साक्ष्य मिला है, पुष्यमित्र शुंग के लेखों से भी पता चलता है। और जब इन्होंने यहाँ पर भी कई निर्माण करवाए थे तो यहाँ पर अग्निमित्र को बिठाया हुआ था।
<clears throat> ठीक है, तो अभिज्ञान शाकुंतलम को समझते हैं कि भाई किसकी कहानी थी, तो ये भी बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट कहा जाता है। तो बताया जाता है कि ये अभिज्ञान शाकुंतलम चक्रवर्ती सम्राट हुआ करते थे एक, जिनका नाम क्या था, तो उनका नाम था राजा दुष्यंत। दुष्यंत की बात करें तो राजा दुष्यंत जो थे वो चक्रवर्ती सम्राट थे। तो राजा दुष्यंत के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये जो है चक्रवर्ती का मतलब होता है कि काफी जिसका जो राजपाट होता है काफी बड़े क्षेत्र में फैला हुआ होता है। तो राजा दुष्यंत क्या करते हैं, आखेट करने जाते हैं, शिकार खेलने जाते हैं, और शिकार में ये एक हिरण के ऊपर तीर चला देते हैं। वो हिरण जो होता है तड़पता हुआ जाता है, तो उसको जो है रास्ते में मिल जाती है कौन, शकुंतला। अब ये शकुंतला कौन होती है, तो ये शकुंतला को बताया गया कि जो विश्वामित्र थे, विश्वामित्र और स्वर्ग की अप्सरा मेनका से उत्पन्न पुत्री थी, जिनका नाम क्या था, शकुंतला। तो शकुंतला जो है एनिमल लवर होती हैं, काफी जो है करुणा आ जाती है उनको जब उसको तीर लगा हुआ देखता है। तो बताया जाता है शकुंतला बहुत ज्यादा सुनाती है किसको, राजा दुष्यंत को, कि भाई आप में दया नहीं है, किसी जानवर को निसहाय जानवर पर आखेट खेलने आ गए हो। तो इतनी बातें सुनकर जो है प्यार हो जाता है किसको, राजा दुष्यंत को। तो ये कहानी है किसकी, राजा दुष्यंत और शकुंतला की, जिनके बाद इन्हीं का पुत्र हुआ जिसको भरत कहा जाता है, भारत कहा जाता है, जिसके कारण हमारे देश का नाम जो है भारतवर्ष पड़ता है। वो दुष्यंत और शकुंतला के ही पुत्र थे। बाद में ये जो है दुष्यंत महलों में चले जाते हैं, दुर्वासा ऋषि आते हैं, दुर्वासा ऋषि का अपमान कर देती है शकुंतला, तो वो उनको श्राप भी दे देते हैं। बाद में करुणा में बताते हैं कि कैसे उनको दुष्यंत मिलेंगे। इस पर पूरी कहानी आधारित है और लिखा हुआ है। इनका जो है विवाह भी होता है जिसको गंधर्व विवाह कहा जाता है। आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो हिस्ट्री में आपको विवाह पढ़ाए जाएंगे। दो तरह के विवाह बताए जाते हैं, जो विवाह में एक होता है धर्म विवाह, एक होता है अधर्म विवाह। धर्म विवाह के अंदर भी चार कैटेगरी पढ़ेंगे आप, तो उसमें होता है क्या, देव विवाह, प्रजापत्य विवाह, अर्श विवाह, और आपका देव विवाह आ जाता है, अर्श विवाह आ जाता है, प्रजापत्य विवाह आ जाता है और ब्रह्म विवाह आता है। और अधर्म विवाह में भी चार तरह के विवाह बताए जाते हैं, जिसमें आता है गंधर्व विवाह, गंधर्व विवाह के अलावा जो है राक्षस, पिशाच, असुर, ये चार विवाह बताए गए हैं। और इन्हीं के आधार पर दो विवाह और भी पढ़ते हैं वैदिक काल में, जिसको अनुलोम विवाह और प्रतिलोम विवाह कहा जाता है। तो इनका जो विवाह बताया गया किसका, राजा दुष्यंत और शकुंतला का, वो कौन सा तरह का विवाह होता है, तो गंधर्व विवाह होता है। तो गंधर्व विवाह होता है, बाद में दुर्वासा ऋषि से भी जुड़ी हुई कहानी बताई जाती है।
बिल्कुल हाँ, इसी ड्रामा के कारण, इसी मैंने बताया ना, ये सबसे प्रोमिनेंस ड्रामा है, सबसे ज्यादा प्रमुख जो नाटकों में कालिदास के कहे जाते हैं वो अभिज्ञान शाकुंतलम है, जो राजा दुष्यंत और आपकी शकुंतला के बीच की कहानी है। जो शकुंतला थी वो ऋषि विश्वामित्र और मेनका की पुत्री हुआ करती है। इनके बीच में जो है विवाह होता है। कौन से प्रकार का विवाह? तो गंधर्व प्रकार का विवाह होता है। बिल्कुल, असुर, पिशाच, राक्षस, गंधर्व, ये चार अधर्म विवाह बताए गए हैं। ठीक है, तो वो हिस्ट्री का सेपरेट पार्ट है। आज तो हम कालिदास पे पढ़ रहे हैं तो इनको थोड़ा सा फोकस करते हैं। तो इनके बीच में गंधर्व विवाह हुआ, इस पे कहानी आधारित है। बाद में ये महलों में चले जाते हैं। राजा जो दुर्वासा ऋषि होते हैं वो श्राप देके जाते हैं कि राजा दुष्यंत आपको भूल जाएंगे। तो जो शकुंतला होती हैं, शकुंतला उनसे काफी जो है ऋषियों का जब क्रोध आता है तो वो श्राप दे देते हैं, फिर करुणा में उसका रास्ता भी बता देते हैं, तो फिर कार्ड भी बताते हैं कि ये अंगूठी लेकर जाएंगे तो जो है राजा दुष्यंत आपको पहचान जाएंगे। तो जब शकुंतला वापस जाती हैं महलों की तरफ इनसे मिलने, तो उनकी अंगूठी रास्ते में गिर जाती है, गुम जाती है। फिर राजा दुष्यंत उनको पहचानते नहीं है। बाद में एक मछुआरे को जो है, एक फिशरमैन को वो अंगूठी मिली होती है, उसके बाद जो है वो उनको पहचान पाते हैं। इस तरीके से ये पूरा का पूरा जुड़ा हुआ है। तो इनसे जो है कहा जाता है कि क्या ये किस तरह की कहानी हुआ करती थी। Kalidas was not Shakespeare of India but Shakespeare was the Kalidas of the West. बिल्कुल देखो, अब ये हमारी तुलना है, लेकिन हम लोग थोड़ा सा exam पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ते हैं। अब जो हमारे एग्जाम्स में हमसे पूछा जाएगा हम उसी को चीज करेंगे। हम यहाँ पर इतिहास जो है बदल कर कुछ भी नहीं हासिल कर सकते हैं, तो इसलिए इनको जो है किताबों में जो लिखा हुआ है और हमको जो एग्जाम्स में लिख कर आना है वो शेक्सपियर ऑफ इंडिया लिख कर आना है। बिल्कुल कालिदास और चेतन भगत का कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता, महाकवि हैं वो, उनको बड़े बड़े लेखकों ने, बाण भट्ट ने, आपका अगर हम बात करें पुलकेशिन द्वितीय ने, श्रीलंका के जयवर्मन ने, कई बड़े बड़े जो मैं बता रहा हूं ना कि एक ही फील्ड के लोग एक दूसरे की तारीफ नहीं करते हैं, लेकिन इनके बाद जो कवि हुए उन्होंने कालिदास की तारीफ करी है। तो कालिदास वाकई एक बहुत बड़ी जो है एक विदुष विद, मतलब विद्वान तो थे ही, साथ साथ एक बहुत ही अद्भुत कला के व्यक्तित्व थे, जिनकी रचनाएं जो है आज भी करुणा से भर देती हैं। बहुत सारी अलग अलग तरीके के सब्जेक्ट्स पे इन्होंने लिखा हुआ है। तो कालिदास की टोटल रचनाएं मैंने बताई हैं 40 से ज्यादा बताई जाती हैं, लेकिन प्रमाणित तौर पर हम 7 पढ़ते हैं। तो उन 7 में हमने सबसे पहले मालविका अग्निमित्रम देख लिया, अब हम कर रहे हैं अभिज्ञान शाकुंतलम की बात जो हमने करी। अब तीसरी बात करते हैं एक और, जिसको बोलते हैं विक्रमोर्वशीयम। विक्रमोर्वशीयम भी क्या है? तो विक्रमोर्वशीयम भी इनका ड्रामा ही है। ड्रामा का मतलब नाटक है।
तो ये तीन नाटक मैंने आपको बताए। सबसे पहला नाटक मालविका अग्निमित्रम, दूसरा अभिज्ञान शाकुंतलम और तीसरा नाटक क्या है, विक्रमोर्वशीयम। विक्रमोर्वशीयम की बात करें तो विक्रमोर्वशीयम जो है ये किसकी लव स्टोरी है, ये किसकी प्रणय कथा है? तो ये एक प्रणय कथा या लव स्टोरी बताई जाती है, किसकी है? तो ये जो है आप जब पढ़ेंगे तो बताया जाता है कि हमारे पुराणों में जो सबसे पहले पुरुष और महिला हुई, ब्रह्मा से ही उत्पन्न हुए कौन? मनु और शतरूपा। मनु और शतरूपा ये जो है हिंदू माइथोलॉजीज में इनकी बात की जाती है। जैसे क्रिश्चियनिटी में एडम और ईव्स का नाम आता है कि सबसे पहले और पुरुष और महिला हुआ करते थे, ऐसे ही इनको कहा जाता है सबसे आदि पुरुष है मनु शतरूपा। इन मनु शतरूपा से दो पुत्र उत्पन्न होते हैं जिनका नाम होता है इक्ष्वाकु, इक्ष्वाकु और दूसरे पुत्र का नाम होता है पुररवा, पुररवा। तो ये बताया जाता है कि ये जो विक्रमोर्वशीयम जो कहानी है वो किससे जुड़ी हुई है? तो पुररवा और स्वर्ग की अप्सरा होती हैं जिनका नाम क्या है? तो स्वर्ग की अप्सरा है जिनका नाम है उर्वशी। स्वर्ग की अप्सरा उर्वशी और पुररवा के मध्य की कहानी है जिसको क्या कहा जाता है? विक्रमोर्वशीयम। तो ये जो है एक जो है आपकी लव स्टोरी है किसके बीच में? तो मनु शतरूपा के दो बेटे इक्ष्वाकु और पुररवा, और पुररवा की और जो स्वर्ग की अप्सरा हुआ करती हैं जिनको श्राप मिल जाता है, स्वर्ग से पृथ्वी लोक पर आना पड़ता है, तो उस पर यह कहानी बताई जाती है, पुररवा और उर्वशी की कहानी बताई जाती है। बिल्कुल इक्ष्वाकु से ही जो है आपका ये सूर्यवंश निकला, यहाँ से चंद्र, ये पुररवा से चंद्रवंश है और इक्ष्वाकु से ही सूर्यवंश कहा जाता है। इसी में आगे चलकर एक और इनका जुड़ा हुआ महाकाव्य है उसकी बात करेंगे। तो यहाँ पर तीन तरह के हमने ड्रामा देख लिए। सबसे पहला नाटक जो था मालविका अग्निमित्रम, मालविका अग्निमित्र की कहानी। दूसरे की बात करी अभिज्ञान शाकुंतलम, शकुंतला और दुष्यंत की कहानी। तीसरी बात करी विक्रमोर्वशीयम जिसमें पुररवा और स्वर्ग की अप्सरा उर्वशी की कहानी। चौथी बात करें रघुवंशम। रघुवंशम की बात करें तो रघुवंशम जो है वो क्या है? तो रघुवंशम एक महाकाव्य है। कालिदास का महाकाव्य कौन सा है? तो ये है, जिसको क्या कहा जाएगा? एपिक कहा जाएगा। ये क्या है? एक तरीके का एपिक है। तो एपिक्स जैसे आपका रामायण है, महाभारत है, ये इनको क्या किस श्रेणी में रखा जाता है कि इनको ये कहा जाता है रघुवंशम को कि ये एक तरीके का जो है महाकाव्य है।
पुररवा, उर्वशी, पुररवा के टाइम की कहानी कालिदास को कैसे पता? देखिए, कई ऐसे लेखक हुए जिन्होंने बाद में चलकर पुरानी कहानियां लिखी हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ जिसको सभी लोग बिलीव भी करते हैं कि अगर आपने अभी एक मूवी आई थी जिसको देखा होगा, पद्मावत नाम की मूवी। पद्मावत जो थी उसमें रानी पद्मिनी की कहानी बताई गई थी अलाउद्दीन खिलजी के समय, लेकिन उसको लिखा किसने था? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा था। मलिक मोहम्मद जायसी। तो मलिक मोहम्मद जायसी ने एक ग्रंथ लिख दिया जिसका नाम था पद्मावत। अगर हम मलिक मोहम्मद जायसी का समय देखेंगे तो वो हुए थे 1545 में, और ये अटैक जब हुआ था वो 1307 की घटना है। अलाउद्दीन खिलजी जो हुआ और रानी पद्मिनी और चित्तौड़ पर जो आक्रमण मिलता है वो 1307 करीब में मिलता है, लेकिन ये किताब कब लिखी गई? 1545 में। तो मलिक मोहम्मद जायसी ने उसको देखा हुआ नहीं था, लिखा मतलब उस समय लिखा नहीं गया था साथ में, लेकिन बाद में लिखा गया। अगर हम बात करेंगे, आप एक और लेखक की बात करेंगे जिनका नाम था विशाखा दत्त। विशाखा दत्त ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस उन्होंने मौर्यों के इतिहास के बारे में लिखी है और उन्होंने ही देवी चंद्रगुप्तम भी लिखी है, और वो उत्तर गुप्त काल में हुआ करते थे, गुप्तों के बाद हुए, और मौर्यों के बारे में भी लिख दिया। तो ऐसा हो सकता है ना कि अभी कोई है तो वो पुराने किसी के बारे में लिख सकता है। तो वैसे ही कालिदास ने पुररवा के ऊपर जो उर्वशी की कहानी है वो लिखी होगी, कहीं ना कहीं से उनको सोर्स मिले होंगे। विक्रमादित्य का जन्म इसी के आसपास हुआ था या उसके बाद हुआ था? आ, नहीं, बिल्कुल ऐसा कोई जरूरी नहीं है देखना मूवी, वो तो जस्ट मैंने नाम बताया। ये याद रखना कि मलिक मोहम्मद जायसी का ग्रंथ है पद्मावत, जिस पे मूवी बना दी गई है। और ये अलाउद्दीन खिलजी का जो चित्तौड़ आक्रमण था ये भी आपके सिलेबस के लिए जरूरी है। उस समय इनके साथ अमीर खुसरो गए थे, उनकी एक किताब थी काजियन उल फतह, काजियन उल फतह में उन्होंने लिखा हुआ था। तो देखिए ये तो बात हो गई। अब जो हम बात कर रहे हैं रघुवंशम की, तो रघुवंशम भी क्या है, एक महाकाव्य है, और किसके बारे में दिया गया है, तो रघुवंश के 29 राजाओं के बारे में दिया गया है। जो मैंने अभी आपको पुररवा और इक्ष्वाकु की बात करी, तो इक्ष्वाकु से एक वंश शुरू होता है जिसको सूर्य वंश कहा जाता है। इस सूर्य के इक्ष्वाकु वंश के अंतर्गत ही या सूर्य वंश के अंतर्गत बहुत सारे राजा हुए, इन्हीं में आगे चलकर भगवान राम हुए। तो भगवान राम के ऊपर जो लिखा गया है महाकाव्य वो रामायण है। तो रामायण की पूरी कहानी किसके इर्द गिर्द घूमती है? भगवान राम के। लेकिन रघुवंश के उनतीस राजाओं की कहानी किसके इर्द गिर्द घूमती है? तो रघुवंश जब पढ़ेंगे तो उसके अंदर उनतीस राजाओं की कहानी है जो भगवान राम के ही कुल से जुड़े हुए हैं, जिसमें आप रघु के बारे में पढ़ेंगे, रघु के बाद अज हुए, अज के दशरथ हुए, दशरथ के राम हुए, राम से जो है आगे चलकर लव कुश हुए। तो ये जो है ऐसे उनतीस राजाओं की कहानी जो है इस महाकाव्य में दी हुई है, जिसका नाम क्या है, रघुवंशम। तो रघुवंशम जो है उनतीस राजाओं की कहानी से जुड़ा हुआ है। तो इससे आप ध्यान रखिए कि महाकाव्य कौन सा, रघुवंशम, और इसमें किसके बारे में, तो उनतीस राजाओं की कहानी के बारे में बताया गया है, रघुकुल से जुड़ी हुई। रघुकुल कौन सा कुल, तो इक्ष्वाकु से जुड़ा हुआ जो वंश है उसी को कहा जाता है रघुकुल। उसमें केवल भगवान राम नहीं, और भी रघु, अज, दशरथ, राम, इन सब के बारे में दिया हुआ है। डिस्क्राइब सूर्यवंशी रूलर्स। देखिए जो मनु और शतरूपा के दो बच्चे हुए थे, जो मैंने आपको बताया इक्ष्वाकु, इस इक्ष्वाकु से जो है बताया जाता है सूर्यवंश चालू हुआ, और जो पुररवा थे उनसे चंद्रवंशी शासक हुए। और इन इक्ष्वाकु और पुररवा से आप पढ़ेंगे आगे चल के, पुररवा से मध्य प्रदेश के इतिहास में ही कि जो आपका मानधात मानधाता जो नगरी बसाई गई थी वो पुररवा के ही वंशजों ने बसाई थी, जिसमें है है वंश हुआ करता था। तो इनमें बहुत सारे राजा हुए हैं। इक्ष्वाकु के अंतर्गत जो है बहुत सारे राजा मिलते हैं और पुररवा के अंतर्गत भी बहुत सारे राजा मिलते हैं, लेकिन इक्ष्वाकु से ही सूर्यवंश की चालू हुई और सूर्यवंश में ही एक रघुवंश हुआ, जिसके जो भगवान राम रघुकुल से जुड़े हुए थे, तो उनको रघुवंशम से मान सकते हैं हम। तो इसी रघुवंशम में उनतीस राजाओं की कहानी है जो कालिदास ने लिखा हुआ है, उनतीस राजा उसी से जुड़े हुए हैं, तो ये ध्यान रख लीजिए अच्छे से। इसके बाद अगर हम बात करें कुमार संभवम, कुमार संभवम की बात करें तो जो कुमार संभवम है ये भी क्या है, तो इसको भी आप डालेंगे किस लिस्ट में, तो इसको भी महाकाव्य की लिस्ट में डालेंगे। तो ये एक एपिक है जिसका नाम है महाकाव्य, आ, मतलब इसका नाम है कुमार संभवम। अब कुमार संभवम किसके ऊपर कहानी है, तो कुमार संभवम शिव पार्वती के पुत्र कार्तिकेय से जुड़ी हुई है। कुमार संभवम जो है किस कुमार से जुड़ी हुई है, तो कार्तिकेय से जुड़ी हुई है। इन्हीं कार्तिकेय भगवान को दक्षिण भारत में मुर्गन कहा जाता है, इन्हीं को मुर्गन कहा जाता है। इस महाकाव्य में किसके बारे में बात की गई है, तो शिव और पार्वती, शिव पार्वती के पुत्र कौन है, कार्तिकेय। तो शिव पार्वती के पुत्र कार्तिकेय से जुड़ी हुई कहानी जो है किस महाकाव्य में दी गई है, तो कुमार संभवम में दी गई है। हाँ, उनतीस राजाओं की कहानी है, अट्ठाईस की नहीं है। अट्ठाईस लिखा है क्या मैंने? नहीं, उनतीस ही है, कंफ्यूज नहीं होना है। उनतीस राजाओं की कहानी है, अच्छे से याद रख लीजिए, रघुवंश से जुड़ी हुई। फिर किसकी बात कर रहे हैं, शिव पार्वती और उनके पुत्र कौन, कार्तिकेय। गणेश की कहानी नहीं है यहाँ पे, किससे जुड़ी हुई है, कार्तिकेय से जुड़ी हुई है। किस महाकाव्य के अंतर्गत? तो कुमार संभवम के अंतर्गत। तो हमने यहाँ पर पांच चीजें देख ली। सबसे पहले नाटक देखा मालविका अग्निमित्रम, दूसरा नाटक जो ड्रामा है अभिज्ञान शाकुंतलम, तीसरा विक्रमोर्वशीयम, चौथी महाकाव्य की बात करी जिसका नाम क्या था तो उसका नाम था रघुवंशम, पांचवे की बात कर ली कुमार संभवम। अब बचे हैं दो खंड काव्य। अब दो खंड काव्य के बारे में भी देख लेते हैं कि कौन कौन से खंड काव्य हैं। तो इन खंड काव्य में आ जाता है एक ऋतु संहार। ऋतु संहार जो है ये अगर हम बात करें तो ऋतु संहार बताया गया कि कालिदास का एक क्या है तो खंड काव्य है। खंड काव्य के अंतर्गत इसको हम डिवाइड करेंगे, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रोस पोएट्री। तो कालिदास की दो प्रोस पोएट्रीज है, दो खंड काव्य हैं, उनमें से एक खंड काव्य कौन सा है? ऋतु संहारम या ऋतु संहार। अब ऋतु संहार के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें जो है इन्होंने ऋतुओं के बारे में बताया है, मतलब अपनी प्रेयसी को जो है एक खंड काव्य के मतलब माध्यम से ऋतु संहार को दर्शाया गया है छह ऋतुओं से। इसमें छह ऋतुओं जो होती हैं उनको अपनी प्रियसी जो है उनके लिए जो है छह ऋतुओं का वर्णन किया है और उसमें जिस तरह से बदलाव आते हैं कि वर्षा ऋतु आ गई, फिर आपका वसंत ऋतु आ गई, ऐसे जो है ग्रीष्म ऋतु है, हेमंत ऋतु है, ऐसे छह ऋतुओं का वर्णन किया गया है। सिक्स जो सीजन्स होते हैं, वैसे तो आपको तीन ही सीजन्स पता है, लेकिन जो इन तीन सीजन्स में भी जो एक टाइम होता है, जैसे कि अगर हम बात करें कि एक जो सीजन हो गया रेनी सीजन, एक जो सीजन हो गया आपका मतलब ये वर्षा ऋतु हो गई, वर्षा ऋतु के बाद जो है आपका वर्षा ऋतु जैसे ही खत्म होती है तो वर्षा ऋतु के बाद आपकी जो है विंटर सीजन आ जाते हैं, जिसको आप हेमंत ऋतु भी कहते हैं। इसके बाद जो है आपका समर सीजन है जिसको ग्रीष्म कहा जाता है। तो इसके अलावा जो एक फेज चलता है उनमें जो है चार तो पता है, दो और कौन से हैं वही मैं बता रहा हूं। देखिए क्या होता है कि भाई जब आपका वर्षा आती है तो वर्षा से पहले आप पढ़ेंगे तो प्री शार्स भी आते हैं। प्री शार्स जिनमें कई तरह का उनको आ, कहा जाता है कि जैसे काल बैसाखी नाम सुना होगा आपने, इसी में जो है कॉफ़ी शार्स भी कहा जाता है, कॉफ़ी ब्लॉसम्स भी होता है, मैंगो शार भी कहा जाता है। कर्नाटक में आम पकाने के लिए होता है कि कुछ बौछारें होती हैं, तो वो वर्षा ऋतु होने से प्रारंभ वाला क्षेत्र। अब जैसे कि आप विंटर सीजन की बात करें तो जो आपका जो शीत ऋतु होती है, इस शीत ऋतु से पहले इस इसमें मैंने एक नाम दिया हुआ है हेमंत ऋतु, जिसको ऑटम सीजन भी कहा जाता है। आपने ये सुना होगा, ऑटम, स्प्रिंग, प्रीशार।
ये तीन हो जाते हैं और बाकी तीन ये हैं। तो ऐसे छह ऋतु बताई जाती हैं, शरद, शिशिर, ग्रीष्म, वसंत। इसमें देखिए ये जो प्री शार्स है इनको बहुत ज्यादा कहा जाता है कि ये जो वर्षा जो पहले आती है, जिससे कॉफी पकती है, जिससे आम पकते हैं, उसको भी इन्होंने अपनी जो है इन ऋतुओं में शामिल किया हुआ है। तो हेमंत ऋतु भी आती है इसमें, वसंत ऋतु भी आती है, वर्षा ऋतु भी आती है, ग्रीष्म ऋतु भी आती है, और आपका जो ये प्री शार्स होते हैं जिनके कारण कई तरह की चीजें पकती हैं। तो इन छह ऋतुओं से अपनी प्रिय रसी को दर्शाया है किसी के अंदर, ऋतु संहार के अंतर्गत जो है ये बताया जाता है। इसके बाद देखिए जो दूसरा महाखंड काव्य है इसका नाम है मेघदूत। ये भी क्या है, तो खंड काव्य है जिसको बोला जाता है प्रोस पोइट्री। प्रोस पोइट्री है। क्या नाम है इसका, मेघदूत। तो मेघदूत किससे जुड़ा हुआ है आपका, ये खंड काव्य से है। तो कालिदास की सात रचनाएं जो प्रमुख तौर पर मानी जाती हैं, तो सबसे पहली देख ली हमने मालविका अग्निमित्रम जो कैसा है, ड्रामा है। उसके बाद अभिज्ञान शाकुंतलम ड्रामा है। तीसरा विक्रमोर्वशीयम ड्रामा या नाटक है। फिर दो महाकाव्य बात करें रघुवंशम, और दूसरे की बात करी कुमार संभवम। फिर दो खंड काव्य पढ़ लिए, तो पहला जो पढ़ा वो ऋतुसंहार और दूसरा पढ़ रहे हैं मेघदूत। अब देखिए मेघदूत में जो है एक यक्ष की कहानी है, एक यक्ष की कहानी है जो आपका कुबेर के नगर अलकापुरी में रहा करता था। कुबेर जो है, कुबेर का जो नगर है उसका नाम है अलकापुरी। तो अलकापुरी में जो यक्ष होता है, किसी यक्षिणी से इसको प्रेम हो जाता है, प्यार हो जाता है। तो कुबेर जो है इसको निष्कासित कर देता है अलकापुरी से, और ये किस जगह पे रहता है, तो रामगिरी पर्वत पर रहता है। रामगिरी पर्वत पर निवास कर रहा होता है। एक साल तक इसको निकाल दिया जाता है। तो वहां पर जो है ये अपना संदेश अपनी यक्षिणी को पहुंचाने के लिए किससे जो है एक तरीके से संदेश पहुंचाता है, तो वहां से बादल गुजर रहे होते हैं, तो उन बादलों को अपना संदेश देते हुए जो है दूत के तौर पर भेजता है। मेघ मतलब होते हैं क्लाउड्स, बादल। तो बादलों को अपना दूत बनाकर जो है रामगिरी पर्वत से कहां पर, तो अलकापुरी के लिए जो है अपने संदेश भिजवाता है। इसी पर जुड़ा हुआ है एक तरीके से जो कालिदास ने है उसको जो है बताया हुआ है कि कैसे जो है रामगिरी पर्वत से वो अपने संदेश उन बादलों को पहुंचाता है और वो बादल जाकर जो है अपने संदेश यक्षिणी तक पहुंचा दें। इस पर आधारित जो है ये खंड काव्य है, एक प्रोस पोइट्री लिखी हुई है किसने, कालिदास ने। तो इसका नाम क्या है, मेघदूत या मेघदूतम भी कहा जाता है। तो मेघदूत क्या है, मेघों को अपना दूत बना लेना, किससे जुड़ा हुआ, यक्ष से। तो ये जो है यहां पर देखिए जितनी भी मैंने स्टोरीज बताई हैं वो बस याद रखने के लिए है कि किससे जुड़ा हुआ है। मेनली आपको एग्जाम्स में एक से दो लाइन लिखनी है इनमें। अगर मेंस राइटिंग में आता है कि write down about any one, तो यहां पर उनसे जुड़े हुए आपको बहुत लंबी चौड़ी कहानियां नहीं लिखनी है, थोड़ा थोड़ा फैक्ट बता देना है ये किससे जुड़ा हुआ है। तो कालिदास की रचनाओं में ये सात प्रमुख रचनाएं बताई जाती हैं।
देखो सात के अलावा एक पंच महाकाव्य भी कहे जाते हैं, लेकिन वो विवादास्पद हैं क्योंकि उनमें कई दूसरे लेखक भी बोलते हैं कि ये उन्होंने लिखे हैं। देखिए प्राचीन काल में किसी तरह से कॉपीराइट, पेटेंट्स इस तरह का सिस्टम हुआ नहीं करता था। अब कालिदास ने कुछ लिखा हुआ भी है तो उसको प्रमाणिक तौर पर इन सात में कालिदास की प्रामाणिकता दिखती है, क्योंकि देखिए उस समय जो लिखा गया था उनके कई स्वरूप जो है खो गए थे, उनको धीरे धीरे आज की डेट में निकाला गया है। तो जो इनकी प्रमुख तौर पर चालीस रचनाओं में पंच महाकाव्य का बस एक नाम याद रख लीजिए, बाकी सात यही याद रखने, आपको एग्जाम्स में इन सात से बाहर नहीं पूछेगा। आप आंसर राइटिंग में है तो अपनी तरफ से एक महाकाव्य लिख के आ सकते हैं कि इनका पंच महाकाव्य भी जुड़ा हुआ है, लेकिन वो भी विवाद से घिरा हुआ है। तो इसलिए जो है आप ये सात जो है याद रख लीजिए। तो इन सात में हमने क्या क्या देख लिया, तो हमने यहां पर बात करी महाकाव्य की, जिसको क्या कहा जाता है, एपिक्स कहा जाता है। इसके अलावा प्रोस पोएट्री की बात करी, प्रोस पोएट्री जिनको खंड काव्य कहा जाता है, और आपका ड्रामा, ड्रामा को ही क्या कहा जाता है, नाटक कहा जाता है। तो कितने महाकाव्य देखे हमने, तो दो हमारे महाकाव्य हुए, प्रोस पोएट्री कितनी हुई, दो हुई, और तीन क्या हुए, ड्रामा हुए। ये तीनों ही चीजें किससे जुड़ी हुई हैं, कालिदास से जुड़ी हुई हैं। ठीक है, तो इनमें जो है दो मिनट में फटाफट रिवीजन कर लेते हैं इनका कि क्या देखा है हमने। यहां से देखिए आपके मार्क्स जरूर आ जाएंगे, इनको बस ढंग से पढ़कर चले जाइएगा। तो महाकाव्यों में दो महाकाव्य देखे, एक ही रघुवंशम और दूसरा अभिज्ञान शाकुंतलम। इसके अलावा खंड काव्य या प्रोस पोएट्री में किसकी बात करी, तो प्रोस पोएट्री में भी दो बात करी है। इनके अंदर कौन कौन से, तो मेघदूत और ऋतु संहार। इसके अलावा जो नाटक है इसमें मालविका अग्निमित्रम, विक्रमो वश्यम, ये बात कर ली हमने। और आपका एपिक्स के अभिज्ञान शाकुंतलम, सॉरी ये जो है गलत आ गया आपका, यहां पर ये यहां पे आना चाहिए अभिज्ञान शाकुंतलम, इसकी जगह जो है कुमार संभवम आ जाएगा।
तो इसका नाम याद रख लीजिए कुमार संभवम। तो ये जो हो गए आपके क्या हो गए, तो बेसिकली ये जितनी भी कालिदास की रचनाएं हैं जिनसे क्वेश्चंस आ सकते हैं वो जो है आप ध्यान से रख लीजिए, तो इनसे आप धीरे धीरे स्कोर करते रहेंगे। बिल्कुल हाँ, यहाँ पे कुमार संभवम है, वो गलत हो गया था। Okay, thank you so much, आप लोगों के बहुत अच्छे कमेंट्स आते रहते हैं। तो ये चीज जो है ध्यान से जो भी थी हमारी कालिदास से जुड़ी हुई थी वो हमने आज की क्लास में समझने की कोशिश करी। तो कालिदास से जुड़े हुए क्या चीजें पढ़ी हमने कि इनके जन्म से बात करी, जन्म के बाद विद्योत्तमा की कहानी पढ़ी, विद्योत्तमा से जुड़ी हुई बात के बाद जो है प्रमाणिक तौर पर इनके साथ जो है जो रचनाएं हैं सेवन जो इनकी क्रिएशंस हैं उनसे पूछा जाता है, जिनमें नाटक में मालविका अग्निमित्रम में मालविका और अग्निमित्र की प्रेम कथा के बारे में, अभिज्ञान शाकुंतलम के अंदर शकुंतला और दुष्यंत की कहानी के बारे में देखा, विक्रमोर्वशीयम की अगर हम बात करें तो पुररवा और उर्वशी से जुड़ा हुआ है। फिर हमने जो है रघुवंशम में महाकाव्य की बात करी जिसमें उनतीस जो रघुकुल के राजा हैं उनके बारे में बात करी। कुमार संभवम में शिव पार्वती और आपका कार्तिकेय से जुड़ा हुआ है। मेघदूत की अगर हम बात करें तो मेघदूत में यक्ष जो है वो रामगिरी पर्वत से मेघों को दूत बनाकर यक्षिणी तक संदेश पहुंचाने का है। और ऋतु संहार में अपनी प्रियसी को छह ऋतुओं के आधार पर जो है दर्शाया गया है। तो ये इस तरीके से जुड़ा हुआ था कालिदास से हुआ लेक्चर। तो होप ये सारी चीजें आप लोगों को अच्छे से समझने आई होंगी। और भी जो क्वेश्चंस होते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में लिख दिया करिए। कल भी जो है कल का जो लेक्चर था भोपाल गैस ट्रेजेडी पर, उस पर भी कई क्वेश्चंस थे, मैं उनके आंसर्स नहीं दे पाया था आप लोगों को। देखिए मैंने पढ़े थे बाद में क्वेश्चंस, आप लोग पूछ रहे थे कि सर उससे एमसीक्यू कैसे आ सकते हैं। देखिए एमसीक्यू ऐसे आ सकते हैं कि उसका ईयर पूछा जा सकता है, दो तीन बार एग्जाम्स में उसका ईयर पूछा जा चुका है, लेकिन आप देख रहे हैं mppsc अब थोड़ा सा डीप पूछने लगा है। तो वहां से आपको जैसे कि मिथाइल आइसोसाइनाइड का नाम कई बार पूछा गया है, लेकिन जैसे मैंने कल सेवन बताया था कि वो कौन सा वहां पे पेस्टिसाइड्स बनता था, तो इस तरह के एमसीक्यू में आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं कि कौन सी कंपनी थी, उस कंपनी का वर्तमान में क्या नाम हो चुका है, इसमें जो है कि कौन सा एक्ट बनाया गया था, उसके बाद पर्यावरण अधिनियम, क्योंकि देखिए आपको एनवायरमेंट से भी अब क्वेश्चन ज्यादा आने लगे हैं। तो भाई एनवायरमेंट में ये जो डिसास्टर होते हैं, जैसे चेरनोबिल गैस डिसास्टर हुआ था, भोपाल में गैस ट्रेजेडी हुई थी, तो ये जो है चीजें जुड़ी हुई हैं जो पर्यावरण के ऊपर एक काला धब्बा है, तो वहां से उस तरीके से एमसीक्यू आपसे बनाकर पूछेगा। तो कोई भी जो डाउट होते हैं वो आप पूछ लिया करिए, कोई इशू नहीं है। टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां से बहुत सारे क्वेश्चंस भी जो है डेली बेसिस पे मैं अपलोड करता हूं, तो उनको भी आप अटेम्प्ट करिए। और साथ साथ पीडीएफ्स जो है हर लेक्चर की वहां पर अपलोड हो जाएगी, लिंक्स भी आपको पुराने लेक्चर्स के वहां पर मिल जाएंगे। सर क्लासेस किस चीज़ की क्लासेस, देखिए क्लासेस जो है हमारे पेड कोर्सेज की अगर आप बात कर रहे हैं, मेरी क्लास तो ग्यारह बजे से ही शुरू होती है, बाकी अगर कोर्सेज लेने तो ऐप्स पे वो चीज़ें आपको डिटेल में मिल जाएंगी।
प्लीज कल फॉरेस्ट बताइएगा, फॉरेस्ट के ऊपर भी प्लान कर लेंगे बिल्कुल। आप लोगों के मैं यही कहता हूं कि जो भी आपके सजेशन है वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दिया करिए, जिन टॉपिक से भी रिलेटेड हो मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूं जितने भी हैं। भले क्लास में होता है कि मैं कई बार कमेंट्स नहीं पढ़ पाता हूं, तो आप जो है क्लास के बाद या लेक्चर खत्म होने के बाद भी आप कमेंट सेक्शन में डाल देंगे तो वो कमेंट्स मेरे पास तक आ जाते हैं, तो उनके ऊपर हम लोग लेक्चर्स फ्रेम कर देंगे। डोंट वरी, आप लोगों ने जो जो टॉपिक्स बोले हुए हैं, आ, शायद ही कोई टॉपिक हमने छोड़ा हुआ है जो आप लोगों की तरफ से आया हो और हमने नहीं बनाया उसको, तो फॉरेस्ट के ऊपर भी बिल्कुल बता देंगे, डोंट वरी। टेलीग्राम लिंक आपको यहाँ पे चैट बॉक्स में भी दिख रहा होगा कि टेलीग्राम लिंक डला हुआ है, नहीं मिल पा रहा है तो आप सीधे टेलीग्राम जाइए, StudyIQ Madhya Pradesh सर्च करेंगे, आपको चैनल का नाम मिल जाएगा। ठीक है, तो होप सारे जो भी क्वेश्चंस थे आप लोगों के उनके आंसर्स मिल गए होंगे। इन लेक्चर्स को अच्छे से पढ़ते रहिए, अपने टॉपिक्स को और ज़्यादा जो है कन्फाइंड तौर पर मत पढ़िए, थोड़ा सा डिटेल होकर पढ़िए और हर चीज़ की प्रैक्टिस भी करते रहिए। मतलब जो पढ़ा है उसको रिवाइज करिए बार बार और अपने आप से ही क्वेश्चंस करिए, लिख लिख कर ट्राई करिए। जो पढ़ लिया है उसको कॉपी लीजिए, एक रफ पेज लीजिए और वहां पर लिख कर स्टार्ट कर दीजिए कि आज जो पढ़ा है क्या हमें वो आ रहा है कि नहीं, हम खुद से लिख पा रहे हैं कि नहीं। जब आप उस स्टेज में आ जाएंगे तो टॉपिक्स को पढ़ना जो है कहलाएगा कि हमें वो टॉपिक आया है। तो इसको जरूर प्रैक्टिस में रखिए, जो भी टॉपिक्स पढ़ते हैं उनकी प्रैक्टिस जरूर करिए। मतलब जैसे कि कोई टॉपिक पढ़ा तो उनसे हमें कितनी चीजें हमारे दिमाग में रह गई, क्योंकि जब लेक्चर सुनते हैं तो चीजें समझने आ रही होती हैं, लेकिन एग्जाम तक हमें सारी चीजें लेकर जाना है, तो उस पर जो है थोड़ा सा फोकस करिए, तो वो आपको काफी हेल्प करेगा। तो thank you very much for watching this, have a great day.